दोस्तों अगर आपको कोई स्पीकर परचेज़ करना होता है तो आप सबसे पहले क्या खोलते हो, यूट्यूब खोलते हो और उस पर लिखते हो कि हमें इस ब्रांड का ये स्पीकर चाहिए। और ये भी कभी आप सर्च करते हो बेस्ट स्पीकर पंद्रह इंच, बेस्ट स्पीकर अट्ठारह इंच, बेस्ट स्पीकर बारह इंच, ठीक है। ये चीज़ आप ज़रूर सर्च करते हो कि कौन सा बढ़िया है, तभी वो तभी वो हम परचेज़ करें और अच्छे प्राइस में हो कि हमारे बजट में भी हो। और यहाँ पर आप लोगों को हम कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जो कि आप लोगों के साथ शायद गलत हो सकता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। और काफ़ी सारे यूट्यूबर्स हैं जो कि आपके साथ गलत भी कर रहे हैं। मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हम बताना चाहेंगे, तो इस वीडियो को यार लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि मैं अगली वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों होता क्या है कि यहाँ पर जितनी कंपनियाँ हैं, पहले तो अगर कोई भी कंपनी मान लो जो नई खुलती हैं या हैं पुरानी, देखो कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो हम आंख बंद करके उन पर विश्वास कर लेते हैं, लेकिन जो नई नई कंपनियां आ रही हैं इंडिया में, काफ़ी सारे स्पीकर्स आ रहे हैं, इतनी सारे यार कंपनी, इतने सारे ब्रांड हो गए हैं ना इंडिया में स्पीकर्स के, अब क्या ही बताएं, ठीक है, बहुत हो गए हैं। मुझे जितने ब्रांड हो गए शायद मुझे नाम भी नहीं मालूम, बहुत सारे हैं, लेकिन जिनके नाम ज़्यादा विख्यात है उनको तो सबके ही मालूम है। लेकिन वो नाम विख्यात कैसे हुए हैं और कैसे धोखा करते हैं ये लोग, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों अगर आप YouTube पर देखकर आप लेते हो स्पीकर्स को, तो होता क्या है कि आप यार जो यूट्यूबर होता है भाई, सिंपल सी बात है, जो यूट्यूबर होता है उसे मिलता है स्पॉन्सर। मान लो मुझे कोई भी कंपनी स्पीकर्स की मुझे दिया कि भाई आप ये मेरा स्पीकर है, ये मेरी एम्पलीफायर है, ये आप लोगों को दिखाइए और इसके बारे में लोगों को नॉलेज दीजिए। मैं इस स्पीकर्स जो आप दिखाएंगे इसके बदले मैं आपको पैसे दूंगा, या तो आप मेरे इस स्पीकर्स को रख लेना, या तो मैं जैसा एम्पलीफायर को रख लेना, जैसा उनसे डील हो जाए उस यूट्यूब वाले से, ठीक है, यूट्यूबर से। तो होता क्या है, तो फिर बंदा कहता है, जो यूट्यूबर होता है वो कहता है ठीक है मैं आपके एम्पलीफायर को ले लूँगा, इसके बदले मैं पैसे नहीं लूँगा, या तो आप मुझे पैसे देना, मैं आपका एम्पलीफायर फिर से आपको भेज दूँगा, ठीक। तो होता ये है, तो फिर वहाँ पर स्पीकर्स हो गया ये एम्पलीफायर, दोनों समझना आप लोग, मैं दोनों पॉइंट को लेकर चलूँगा। तो होता क्या है कि वहाँ पर यूट्यूबर जो होता है भाई देखो, उसे तो पैसा मिलता ही है, ठीक, उस क्योंकि उसने उसके एम्पलीफायर का प्रचार किया, लोगों को, को बताया, ठीक। और उसमें क्या होता है कि वो क्या बताता है कि भाई काफ़ी अच्छा ये स्पीकर है, ये ये चीज़ है, इसमें ये अच्छा वाइब्रेशन है, बहुत ही अच्छे क्वालिटी का है, सब कुछ बताता है, लेकिन उसकी कमियां कभी नहीं बताता। देखो यार सिंपल सी बात है, कोई भी ब्रांड लोगे, अच्छा सा कैबिनेट हो, ठीक, अच्छा सा कैबिनेट हो और उसमें बजाओ। ये नहीं कि कोई भी ब्रांड ले लो कि हज़ार दो हज़ार वाला पंद्रह इंच ले लो, ये नहीं, कोई भी अच्छा ब्रांड हो, अच्छा कैबिनेट हो, उसमें बताओ बजाओ, सबकी क्वालिटी शुरुआत में अच्छी आएगी।
ठीक भाई। और बाद में क्या होता है कि जहाँ दस बारह साल का आपने प्रोग्राम किए वहीं पर आपकी क्वालिटी लो हो जाती है, यानी कि स्पीकर की। तो आपको करना क्या है यार, जो नए नए ब्रांड आ रहे हैं उन पर अभी कुछ अभी स्पीकर चला था कुछ नाम करके, प्रोसरो पे आता नहीं क्या है, मैं नाम नहीं लूँगा पूरा, ठीक है। तो फिर यहाँ पर वो चला था, काफ़ी लोग उसे बहुत पसंद कर रहे थे कि बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है, बोल रहे हैं ओरिजिनल बहुत अच्छा है, लोकल भी इसका आ चुका है। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि बहुत अच्छा नहीं है वो। हमारे ग्रुप में चैटिंग होया करती है, वो लोग बताते हैं कि मेरा ओरिजिनल था भाई, लेकिन पहले तो काफ़ी अच्छा बजा लेकिन अब बहुत घटिया बज रहा है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में करने वाली बात यह है कि आपको जितने भी यूट्यूबर्स की वीडियो देखते हो, ठीक है, हाँ अच्छी बात है देखना, सही है, वो आपको लोगों को सजेस्ट करते हैं कि ये ये लो, लेकिन जब तक भाई आप अपनी आँखों से सामने से फ्रंट से आप उसे सुन ना लें, अपनी आँखों से देख ना लें, तब तक कोई भी ब्रांड आप ना खरीदें। क्योंकि पैसा देखो भाई आपको देना है, हमें नहीं देना है। कोई आठ दस हज़ार में कोई स्पीकर नहीं आएगा कि आपको एक दो खरीदना, आपको ज़्यादा खरीदना है भाई। देखो कम से कम दो चार छः लाख रुपए डीजे में लगते हैं, ठीक। तो कोई आ, मुझे तो पैसा देने आपको देना है, तो आप ऐसा चीज़ लीजिए कि वो कुछ दिन तो चले भाई। आप यूट्यूबर्स के कहने पर, जो आपको वीडियोस बताते हैं उनके कहने पर उस ब्रांड को मत खरीदिए। जो आपको अच्छा लगता हो, जिसकी क्वालिटी अच्छी हो और जो अच्छे टाइम तक यानी लंबे समय तक टिके, वो चीज़ आप लीजिए। यहाँ पर भाई लोग तो बोलते हैं कि मेरे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक है, वहाँ से आप परचेज़ कर लीजिए। अरे भाई हम परचेज़ तो वहाँ से कर लेते हैं, लेकिन पता है उनका भी फ़ायदा होता है जो लिंक देते हैं। लेकिन आप लोग ये चीज़ सुनिए कि आप पहले देखिए वो चीज़ है क्या, उसमें कहीं गड़बड़ी तो नहीं है। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर एक भाई ने ऑनलाइन स्पीकर्स मंगाया था, यहाँ पर उसका उसके साथ घपला हो गया। तो आप ऐसी चीज़ें मत करिए, आप खुद जाकर आप उसे शॉप करिए, उसे ख़रीदिए, ठीक है। और ख़रीदने के बाद उसे अपने आंखों के सामने उसकी टेस्टिंग करिए। कोई हम तो भाई ऐस, ऐसा कोई दुकानदार तो है नहीं जो टेस्टिंग करने नहीं देगा स्पीकर्स की, टेस्टिंग करने ज़रूर देगा। तो आप जब तक उसकी आप वाइब्रेशन बेस मिड ट्रेबल जो हो उसे आप पहले देख लें, तभी आप स्पीकर को परचेज़ करें, अन्यथा आप मत करें। और दूसरों के कहने पर आप dj setup बिल्कुल ना खरीदें।
आपका जो मन हो, जो आपका दिल करे, वही चीज़ आप खरीदें। दूसरों के चक्कर में आप मत फंसें, क्योंकि मार्केट में भाई देखो डीजे का फ्रॉड, स्पीकर्स का फ्रॉड, एम्पलीफायर का फ्रॉड, ऑनलाइन फ्रॉड बहुत ज़्यादा हो गया है इस बीच में। तो ऐसे लोगों से आप बिल्कुल सावधान रहें, सतर्क रहें, ऐसे चीज़ों से आप बचे रहें। तो दोस्तों ये वीडियो आपको इसीलिए बनाया था मैंने कि यहाँ पर आप लोगों को पता हो सके कि कैसे कैसे फ्रॉड चल रहे हैं, और किसी भी कंपनी पर आंख बंद करके भरोसा मत करना। ऐसी कुछ कंपनियां, दो चार कंपनियां जो हमें भरोसा दिलाती है, लेकिन हर एक कंपनी भरोसा नहीं दिला सकती, क्योंकि यहाँ पर इंडिया की कुछ कंपनियां हैं जो कि लोकल खोल लेती हैं और काम कुछ और है, काम वो, वो सब कुछ और है। तो आप अच्छी चीज़ें लें और अच्छा चलाएं। यहाँ पे पैसा मेरा खर्चा हो रहा है तो मैं जो मेरे मन में सामान आएगा वो लूँगा। आप किसी यूट्यूबर्स के कहने पर या कुछ कहने पर आप कोई भी चीज़ परचेज ना करें। और दूसरी बात भाई कि यहाँ पर आप लोग एक निवेदन है कि यहाँ पर अभी तक dj setup कोई भी चल नहीं रहा है, तो यहाँ पर आप लोग उसी तरह के प्रोग्राम लें और उतना ही बजाएं जितना कि लोगों तक मज़ा भी आ जाए और ठीक से चले, क्योंकि यहाँ पर कोई भी मामला हो सकता है, यहाँ पर आपका डीजे भी जब्त हो सकता है, कुछ भी हो सकता है पुलिस के द्वारा। आप बजाइए आप लोग, लेकिन कम साउंड में बजाइए और कम डेसिबल में बजाइए, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यार लाइक शेयर कर देना, वीडियो को मेहनत लगती है भाई, पसीना बहुत निकलता है, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।